एक पर हमला, सब पर हमला। वो चाहते हैं आपके दिलों के अंदर खौफ आ जाए, क्या हम हमारे दिलों के अंदर खौफ आने देंगे? वो चाहते हैं हमारी उम्मीद टूट जाए, क्या हम हमारी उम्मीद टूटेगी? ये जवाब पूरे इंडिया में गूंजना होगा।
मुसलमानों के करने के इंतहाई अहम काम बुलडोज़र दहशत गर्दी। आज की वीडियो में हमारा आपसे इंतहाई अहम दो सवालों की तरफ तवज्जो मबजूल कराई जाएगी और कोशिश करें कि इन सवालात पर न सिर्फ आप हम गौर करें बल्कि इनको रूब अमल लाने की भरपूर कोशिश करें।
आज मुस्लिम लोगों की कमी नहीं है, ये संगठन की कमी है। संगठन क्यों बनते हैं, आप ये बात बताइए। संगठन एक एकता होती है, संगठन एक ताकत होती है, पर आज कोई मुस्लिम संगठन किसी मस्जिद के खिलाफ हमें रोडों पर नजर नहीं आता, मोर्चा खोलता नजर नहीं आता। आज वो सब लोगों को लोकतांत्रिक तरीकों का इस्तेमाल करके मोदी जी का विरोध करना चाहिए। पर अगर ये गुरुद्वारों के ऊपर एक बात आ गई तो याद रखना, मोदी जी संसद के बाहर से एक भी बीजेपी के निकलने का, नेता का निकलने का रास्ता बंद कर देंगे। आप गुरुद्वारा की तरफ आंख उठा के भी मत देखना। ये देश के वो शेरों की कौम है कि अगर आपने आंख उठाई तो आपकी संसद की जो इमारतें हैं उसकी भी ईंट से ईंट बजा देंगे। कि आप अगर जुल्म को सह रहे हो, ये तो आपकी, मेरे ख्याल मेरे को लगता है हर धार्मिक किताब का हिस्सा होगा कि जुल्म को सहना को भी, भी एक बहुत बड़ा पाप है। आज अगर आप जुल्म को बर्दाश्त करो तो ये भी एक बहुत बड़ा आपसे वो हो रहा है, जुल्म है। तो आज ये चीज समझने की जरूरत है कि मुस्लिम संगठन के जो बड़े बड़े लीडर हैं उनको ये डर है कि हमें भी जेल में डाल दिया जाएगा, और इसलिए वो लगातार लोगों से शांति बनाने की बात करते हैं। अरे हम कौन सा कह रहे हैं मुस्लिम संगठन तलवार निकालो, हम कौन सा कह रहे हैं बम निकालो, अरे सड़कों पे तो निकलो, झंडे तो उठाओ हिंदुस्तान के, जगह जगह तिरंगा यात्रा तो निकालो, अपनी एकता का परिचय तो दो। पर मस्जिदों की सुरक्षा के लिए धर्म गुरुओं को आगे आना पड़ेगा, सड़कों पे लेटना पड़ेगा, लोकतांत्रिक तरीकों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, संविधान के हिसाब से विरोध करना पड़ेगा।
इस वीडियो में एक सिख भाई के दर्द को समझने की कोशिश करें। ऐ काश कि हम इस दर्द को भी महसूस करने वाला दिल व दिमाग रखें। पूरे भारत में काबिल, तजुर्बेकार और माहिर एडुकेट और वकला की कसीर तादाद मौजूद है। क्या इनको ये नज़र नहीं आता कि बेकसूर मुस्लिम नौजवानों को पकड़ पकड़ कर जेलों में रखा जा रहा है? तो क्या इनका ज़मीर मुर्दा हो चुका है? ये क्यों आगे बढ़कर मदद नहीं कर रहे हैं? हमारी पूरे भारत में काबिल, तजुर्बेकार और माहिर एडुकेट और वकला से अपील है कि वो दो टीम बनाएं। एक टीम बेकसूर मुस्लिम नौजवानों को जेलों से छुड़ाएं, दूसरी टीम बुलडोज़र दहशतगर्दी में आने वाले लोगों के घरों और कारोबारों को बचाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त Qura'an मजीद सूरतुल बलद में इरशाद फरमाता है कि मगर उसने दुश्वार गुजार घाटी से गुजरने की हिम्मत न की, और तुम क्या जानो कि क्या है वो दुश्वार गुजार घाटी।
नंबर एक, किसी गर्दन को ग़ुलामी से छुड़ाना। नंबर दो, या फाक़े के दिन किसी करीबी यतीम या खाक नशीन मिस्कीन को खाना खिलाना। फिर उसके साथ ये कि आदमी उन लोगों में शामिल हो जो ईमान लाए और जिन्होंने एक दूसरे को सब्र और खल्क़ खुदा पर रहम की तलकीन की। हमारी काबिल तजुर्बेकार और माहिर एडवोकेट और वकला से अपील है कि Qura'an की इस आयत की रोशनी में अपने रोल को समझें और इन गरीब, मजबूर और बेसहारा मुसलमान लोग जो जेलों में महीनों, सालों और दिनों से गिरफ्तार हैं, उनको जल्द अज जल्द बाइज़्ज़त बरी कराने के लिए भरपूर कोशिश करें। वक्त की नज़ाकत और हालात के तकाज़े को महसूस करते हुए आप ख़ुद इस अजीम काम के लिए लीगल सेल का क़याम अमल में लाएं और इंसानियत की अजीम खिदमत करते हुए लोगों को छुड़ाएं और अपने प्यारों से मिलाएं। जहाँ पर भी मुसलमानों पर जुल्म सितम होता है, ये लीगल सेल 24/7 हर वक्त तैयार रहे और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जाएं और मज़लूम बेसहारा मुसलमानों को इत्तेहाद व इत्तेफाक और अपनाइयत का एहसास दिलाएं। अगर ये काम नहीं करें तो खुदा के यहाँ यकीनन बासपुर्स होगी और इस दुनिया में भी ज़िल्लत और रुसवाई इन सब का मुक़द्दर होगी।
अगर ये पत्नी के नाम था तो फिर इसके ऊपर कार्रवाई उनके पति के किसी गलत काम के लिए नहीं हो सकती या बेटी के गलत काम के लिए नहीं हो सकती। पहली बात तो ये। दूसरी चीज ये कि अगर हथियार मिले या कुछ ऑब्जेक्शनेबल लिटरेचर मिला, वैसे हमारी सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी है कि अगर किसी के पास गांधी जी की लिखी किताब मिले तो इसका मतलब वो अहिंसावादी नहीं है, और किसी के पास अगर टेररिज्म वाला लिटरेचर मिले तो वो आतंकवादी नहीं। तीसरी चीज ये कि अब जो कुछ हो चुका उसको जस्टिफाई करने के बजाय अगर हम ये कहें कि साहब ये एक गलती लोअर ऑफिसर से हो गई और सरकार इस मामले को जो है वो ठीक करेगी, तो उससे कानून और सरकार की इज्जत समाज में बढ़ती है।
मुल्क भर में जहाँ जहाँ बेकसूर मुसलमानों को गिरफ़्तार करने के बाद उनके घरों और उनके दुकानात को बुलडोज़र किए गए, वहाँ पर ये लीगल सेल टीम जाएं और इनकी कानूनी कार्रवाई लड़े। ये कैसा मुल्क है जहाँ पर पुलिस ही फैसला करती है और घरों को गिरा देती है अगर ऐसा ही है तो इंडिया की तमाम अदालतों को निस्त व नाबूद कर दिया जाए, क्योंकि नए माहौल में पुलिस ही मुख्तार कुल बन चुकी है, जबकि दस्तूर हिंद के हिसाब से पुलिस न किसी को जेल में गिरफ्तार करने के बाद रखे गए लोगों पर जुल्म सितम नहीं कर सकती और यहाँ पर नंगा नाच जारी है और हम इन पर जुल्म किए हुए खामोशी से तमाशाई बने बैठे हैं। मैं मुल्क के तमाम वकला हजरात, एडवोकेट हजरात से गुजारिश करता हूँ कि वो उठें, कानून की बातें बताएं और इन जालिमों को कैफर किरदार तक पहुंचाएं। तमाम वाज़ेह शहादतों के बावजूद भारत के बाज़ रियासतों की पुलिस बदनाम ज़माना हो चुकी है। बड़ी बेशर्मी वो बेगैरती के साथ झूठ अपना रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन जालिम पुलिस वालों को जल्द अज जल्द निशान इबरत बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन।
हाँ जी सर, सर मैं ये पूछना चाह रहा था कि जो, अ, जो पुलिस वाले जो पीट रहे हैं वो सर वीडियो वायरल जो हो रहा है वो सर कहाँ का है?
हम्म। हम्म।
सहारनपुर का है या कहीं कहाँ का है?
नहीं, सहारनपुर का नहीं है वो, उसमें कोई वो नहीं है एविडेंस के सहारनपुर का वीडियो।
अच्छा। अच्छा, कोई ऐसा तो नहीं है सर कि किसी भी, अ, पुलिस वालों के खिलाफ कोई, अ, एफ आई आर हुई हो किसी चीज को लेके?
ठीक। नहीं नहीं नहीं, कोई ये सहारनपुर का है ही नहीं वीडियो ये।
अच्छा, सहारनपुर का है ही नहीं है।
सर ये भी आरोप लग रहा है कि पुलिस ने एक वीडियो वायरल हो रहा है, बोल रहे हैं सहारनपुर का है और एक उसमें एक पुलिस वाला लड़कों को बेतर-, बेरहमी से पीट रहा है, वो वीडियो सहारनपुर का बताया जा रहा है।
इस तरह कोई बात हमारे संज्ञान में नहीं है और कोई पूछ हाँ, इस तरह से ऐसे देख के हम कुछ नहीं बता सकते।
हम्म। सर, ये, ये वाला वीडियो,
इस तरह से कोई, कोई वीडियो हमारे संज्ञान में नहीं है।
वीडियो संज्ञान में नहीं है। इसमें फैज नाम का एक लड़का का पता चला है हमें, इसमें कई और लड़के, इरफान नाम का एक लड़का है, तारीफ नाम का एक लड़का है, बताया जा रहा है कि यहीं के और पुलिस पीट रही है, वीडियो में दिख रहा है। सर।
नहीं, इस तरह की हमारे पास अभी तक कोई शिकायत किसी ने नहीं दर्ज किया।
सौरभ शुक्ला कुछ परिजनों के पास गए, जिसमें मोहम्मद अली सहारनपुर की पीर गली में रहते थे। रोती बिलखती मां तस्दीक कर रही है कि उनका बेटा उस वीडियो में है जिसमें उसे खूब पीटा गया, पैरों पर खड़ा भी नहीं हो पा रहा है। कोने में पिटते लड़के का नाम एक सौरभ ने अपने वीडियो में दिखाया, सैफ नाम है, वो भी उसी तरह से किसी गरीब परिवार का है। सैफ की बहन कह रही है इतना पीटा गया जिससे वो बुरी तरह से एक तरह से कहें जख्मी है। एक और लड़के का जिक्र किया है जिसे सौरभ जिसके परिवार के पास गए, उसका नाम है तारिक। एक और लड़का राहत अली, मतलब और एक जमीन पर बैठे लड़के का नाम इमरान। इन सबको पीटा गया। इन पांच लोगों के घर सौरभ शुक्ला गए और उनके परिवार वाले उनकी पहचान कर रहे हैं। अब ये कसूरवार हैं या बेकसूर हैं? तीन के बारे में तो भास्कर ने बताया, उनके परिवार वालों के पास उनकी मौजूदगी घर के पास होने के सबूत है घटना के समय। इनके बारे में परिवार वाले पिटाई की बात कर रहे हैं, उस वीडियो में होने की बात कर रहे हैं जिस वीडियो का को सहारनपुर का वीडियो होने से ही पुलिस इनकार कर।
मोदी सरकार इसराइल के नक्श कदम पर नामूस रिसालत के लिए एहतजाज करने पर मुसलमानों के घर मिसमार करने का सिलसिला बड़ी डटाई और बेगैरती के साथ शुरू कर दिया है। भारत का आम मुसलमान ये बात अच्छी तरह से समझ ले कि फ़लस्तीनी मुसलमानों पर इसराइल जो जुल्म व सितम कर रहा है उसकी कापी इंडिया में कर रहा है। इन हालात के लिए हमें फ़ौरन तैयार हो जाना चाहिए और इन जालिमों को उखाड़ फेंकने की भरपूर कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि ये मुल्क दुश्मन भी है, इंसानियत दुश्मन भी है। इनको उखाड़ना फ़र्ज़ ऐन है। आप हम उठें, जालिमों का मुकाबला करें, यही सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस वीडियो को न सिर्फ आप देखें बल्कि आपके वकील, एडवोकेट, दोस्त अहबाब को भी भेजें, उनसे ख़ास तौर पर जाकर मुलाकात करें, उनको आमादा करें और एक टीम बनाने की भरपूर कोशिश करें। आपको भी गर्दन छुड़ाने का अजीम सवाब मिल सकेगा। हमारे इस वीडियो को आप खुद देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जज़ाकुमुल्लाह।